हे फूडीज तो आज हम बनाएँगे vada puri. सबसे पहले हम besan ki chutney बनाने से शुरुआत करेंगे। Besan ki chutney बनाने के लिए मैंने यहाँ दो से तीन चम्मच besan लिया है। अब ट्रेडिशनली तो इसमें छाछ या ताक यूज़ होता है, पर मेरे पास वो अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैं इमली का पेस्ट यूज़ करने वाली हूँ। तो मैं यहाँ फ़िलहाल इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। आप इसमें पानी की जगह ताक ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह मिला लें, कोई लम्स या ढेकले नहीं रहना चाहिए besan में। अब हम इसमें ज़रा सा नमक और हल्दी ऐड करेंगे और फिर से इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। आप देख सकते हैं इसका एक स्मूथ पेस्ट बन गया है। हमें इससे थोड़ा पतला चाहिए तो हम और पानी मिलाएँगे। अब हम चटनी को फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने सबसे पहले पैन में ऑयल ले लिया है, उसमें jeera ऐड किया है। अब मैं यहाँ लहसुन और मिर्च ऐड करूँगी। मैंने एक से दो लहसुन और एक मिर्च को बारीक काट लिया है। अब मैं इसमें दो से तीन बारीक कटे हुए करी पत्ता ऐड करूँगी। इसे अच्छी तरह फ्राई करें जब तक लहसुन और मिर्च का कलर चेंज ना हो जाए। अब मैं इसमें प्याज ऐड करूँगी। ये मैंने आधा कटा प्याज लिया है। आधा मैं अभी यूज़ कर रही हूँ और आधा मैं बाद में यूज़ करूँगी आलू के मसाले के लिए। तो जब तक प्याज ट्रांसपेरेंट ना हो जाए इसे पकने दे। अब हम इसमें besan का घोल डालेंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। अगर हमने इसे कंटिन्यू नहीं चलाया तो besan के ढेकले बन सकते हैं। मैंने जो कटोरी में थोड़ा besan बच गया था उसमें ही पानी मिला के उसे पैन में डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरह पकने दें जब तक इसका थोड़ा कलर चेंज ना हो जाए। अब besan हमारा पक गया है, हमें इतनी ही कंसिस्टेंसी चाहिए। तो यहाँ मैं इमली का pulp ऐड करूँगी। अब अगर आपने स्टार्टिंग वाले स्टेज में बटर मिल्क ऐड किया है तो यहाँ आपको इमली का pulp ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसे अच्छी तरह मिला लें और फिर हम गैस बंद करके इसे किसी दूसरे बर्तन में खाली कर लेंगे।
अब हम आलू का मसाला बनाएँगे। तो सबसे पहले एक पैन में ऑयल और jeera ऐड करें। अब jeera अच्छी तरह तड़कने लगा है। तो हम यहाँ इसमें हरी मिर्च और करी पत्ता डालेंगे। और फिर जो आधा बचा हुआ प्याज हमने रख लिया था, उसे भी हम चॉप करके इसमें डाल देंगे। अब इसे तब तक चलाएँ जब तक प्याज ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। अब हम इसमें हल्दी और नमक ऐड करेंगे। इसे अच्छी तरह मिलाएँ ताकि हल्दी इसमें मिल जाए, लेकिन आपको हल्दी जलने नहीं देनी है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप इसे कंटिन्यू चलाते रहें ताकि हल्दी जल ना जाए। अब हम इस स्टेज में इसमें बॉइल्ड आलू मिलाएँगे। ये यहाँ मैंने एक से दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। अब इसे अच्छी तरह मिला लें। आपको आलू अच्छी तरह मैश करना है और हम चाहते हैं कि इसमें मसाला पूरी तरह मिल जाए, इसलिए हम आलू आलू को पूरा बारीक मैश करेंगे और इसे इसी तरह पाँच मिनट पकाएँगे। अब आप देख सकते हैं आलू लगभग तैयार हो गया है, प्रॉपर पूरा मैश है। तो यहाँ स्टेज में इसमें धनिया डालें और इसे ठंडा होने रख दें। अब हम वड़े की तैयारी करेंगे। तो वड़े बनाने के लिए वो जो हमने आलू का मिक्सचर बनाया था, उसके हम छोटे छोटे बॉल बनाएँगे और उसे besan के घोल में डाल के तल लेंगे। अब ये besan का घोल पकौड़े के घोल की ही तरह है। जो हम पकौड़े का घोल बनाते हैं, बस वैसे ही मैंने besan का एक घोल बना लिया है और उसमें आलू के बॉल डाल के उसे फ्राई कर लिया है। अब पकौड़े और चटनी रेडी हो गई है तो हम प्लेटिंग से शुरुआत करते हैं। यहाँ मैंने बाज़ार से ख़रीदी हुई पूरी ली है और एक पूरी में एक एक पकौड़ा डाला है। अब हम इसमें हमारी besan की बनाई हुई चटनी डालेंगे। और फिर हम इसमें हरी चटनी डालेंगे। ये हरी चटनी मैंने एक हिस्सा mint, दो हिस्सा धनिया और तीन चार हरी मिर्च से बनाई है। आप ये सब मिला के उसे पीस ले और उसमें थोड़ा नमक डाल दे तो आपकी हरी चटनी तैयार हो जाएगी।
फिर हम इसमें थोड़ी इमली की चटनी डालेंगे। इमली की चटनी मैंने यहाँ थोड़ी पतली ही रखी है, क्योंकि हमारा बेसन ऑलरेडी थोड़ा गाढ़ा है तो इसीलिए इमली की चटनी पतली रहेगी तो वो उसे बैलेंस करेगी। फिर हम इसमें ये स्टोर का लिया हुआ लहसुन चटनी डालेंगे। ये लहसुन की चटनी मैंने बाज़ार से ख़रीदी है। इसमें पीनट, कोकोनट और लहसुन है और थोड़ी सेसमे सीड भी है। उसे, उन सबको रोस्ट करके पीस लिया है। और हमारी वड़ा पूरी तैयार है। इसे एंजॉय करें।